नमस्ते everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. फिलहाल तो मैं किचन में नहीं थी, मैं अपने घर की बालकनी में थी। इसको आप क्या बोलते हैं ये ज़रूर बताइएगा। ये पानी में होता है ये फल और थोड़ा कांटेदार होता है। मेरे घर में तो इसको सिंघारा बोलते हैं और ये बड़े फ़ायदेमंद होता है। इसमें आयरन, पोटेशियम और फॉस्फोरस बहुत होता है। दो कलर में देखने में मिलता है ये, थोड़ा सा ग्रीन और मैरून कलर लिए होता है। इसके फ़ायदे अनेक हैं, लेकिन इसको अक्सर आपने या तो चटनी के साथ बॉईल करके खाया होगा या बहुत ज़्यादा इसको लहसुन या हरी मिर्च के साथ फ्राई करके खाया होगा। मुझे एक रेसिपी अभी अभी पता चली और उसने बोला अगर इसको बना के आपने खिला दिया लोगों को ना तो वो आपके काबू में आ जाएंगे। ये जादू टोना टोटका भी करता है प्यार वाला। तो मैंने कहा चलो ये नए तरीके का जो सिंघाड़े की रेसिपी है मैं आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ और फीडबैक की ये सच में कैसा बना। तो सबसे पहले सिंघाड़े को धो करके छील लीजिए। छीलने के बाद फिर से एक बार धो लीजिए और इसमें ना बिल्कुल एक कप पानी डालिए, ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। एक से दो सीटी इसमें आप आने दो। जब तक वो सीटी मारेगा तब तक हम ग्रीन अनियन, प्याज, शिमला मिर्च को इस तरीके से डाइसेस में काट लेंगे। लो जी, काटते काटते सिंघाड़ा हमारा अच्छे से उबल भी गया। इसे बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, नहीं तो इसके पोषक तत्व खत्म हो जाएंगे। अब एक पैन में बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्ची डालेंगे, थोड़ा अच्छे से डालिएगा और हल्का सा सौते करेंगे। इसे ओवर नहीं पकाना है, गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं होने देना है। और थोड़ा समय मिले तो बीच बीच में डांस करने का नहीं, डांस नहीं करना है। इसके बाद हमें ये सारी सब्जियां इसके अंदर डाल लेनी है। तो मैं यहाँ पीली शिमला मिर्च, हरी शिमला मिर्च, प्याज और स्प्रिंग अनियन को डालने वाली हूँ और साथ में डालने वाली हूँ एक टेबल स्पून भर के सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल के बड़े फ़ायदे भैया, जाड़े में अगर इसे खाया ना तो निरोगी रहोगे, बूढ़ी कमज़ोर हड्डियां भी जवान हो जाएंगी। इसके बाद डालेंगे सोया सॉस वन टीस्पून और साथ में डालेंगे चिली सॉस। चिली सॉस आप टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। वन टीस्पून मैं यहाँ शेजवान सॉस डाल रही हूँ और ये सारे सॉसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं या इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सॉस डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। यहाँ पे मैं पिंक सॉल्ट डाल रही हूँ, आप सादा खाने वाला नमक भी डाल सकते हैं। वन टीस्पून कॉर्नफ्लोर में थोड़ा सा पानी डाल करके इसे अच्छे से घोल लेंगे और ये स्लरी इसके अंदर डालेंगे। आप कॉर्नफ्लोर की जगह आप आटा, जो नॉर्मल गेहूं का आटा होता है ना, वो भी ले सकते हैं। थोड़ा सा कुक करने के बाद डालेंगे इसमें बॉइल्ड सिंघाड़े और सिंघाड़े डालने के बाद भी इसे थोड़ा सा कुक ज़रूर करें ताकि सारे सॉस मसाले इसके अंदर मिक्स हो जाएं। लुक एट दिस, कितना यमी लग रहा है ना। और इसमें थोड़ा सा टैंगी फ्लेवर डालने के लिए नींबू का जूस डाल रही हूँ। आप यहाँ पे सफ़ेद वाला सिंथेटिक विनेगर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लो जी, हल्का सा और कुक करने के बाद इट्स रेडी।
इसका नाम आप क्या देंगे? मैं तो इसे चिली पनीर की जगह चिली सिंघाड़ा बुलाने वाली हूँ। और हाँ, आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा ताकि अगले वीडियो में मैं आपका धन्यवाद कर पाऊँ। पिछले वीडियो में अनु शर्मा कानपुर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बड़े अच्छे अच्छे कमेंट से Nalini's Kitchen को नवाजा। यूं ही Nalini's Kitchen देखते रहें। सर्व करने से पहले थोड़े रोस्टेड सफ़ेद तिल और डालें, थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन डालें और देखिए कितना लाजवाब लज्जतदार जायके वाला ये कैलट्रॉप या सिंघाड़े का चिली चिली सिंघाड़ा बिल्कुल रेडी है। और मैं अब इसे चली खाने, और भैया खाने के बाद जानते हैं क्या हुआ, ये सारी मेहनत जो मैंने अभी तक किया, इतना बोला, सफल हो गया। और क्या, बड़े मस्त का बना भाई, बनाना मज़ा ना आए ना तो एक करोड़ वापस। हाँ।